हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिएगा। और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि अगर आप लोगों को ना मेरी वीडियोस पसंद आए तो उसका सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास आए। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा। तो अभी फ्रेंड्स मॉर्निंग का टाइम हो रहा था, मतलब मॉर्निंग नहीं दोपहर का टाइम होने वाला था। तो आज जो है मैं दोपहर को जो है खाना क्या बनाऊंगी तो वही मैं सोच रही थी। तो यहाँ पर ना हस्बैंड जी बहुत सारी सब्जियाँ लेकर आए थे, जैसे कि फूल गोभी हो गया, पत्ता गोभी हो गया और बैंगन, टमाटर और जो सीम होता है ना वो सीम भी लेकर आए थे। तो मैंने सोचा कि आज मैं सीम की ही सब्ज़ी बनाती हूँ। तो अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इधर आंगन में मैं आ गई हूँ और यहीं पे धूप में बैठकर मैं सब्जियाँ काट लेती हूँ। और आप सभी को पता है कि अभी जो है विंटर स्टार्ट हो गया है और धूप में हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और मुझे नहीं, आप सभी को जितने भी लोग हैं, चाहे वो house wife हो या वर्किंग वाइफ हो, सभी को मतलब लगता होगा कि हाँ धूप में बैठकर सारे काम करें। तो मैं यहाँ पर धूप में बैठकर जो है सीम को अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ और उसको काट छाट जो भी उसमें करना है वो कर लेती हूँ। और उधर जो है मैंने ना दाल चावल किचन में चढ़ा दिया है और इधर जो है मैं अपना काम बाहर में बैठकर कर रही हूँ। और अभी जो है साढ़े ग्यारह का टाइम हो रहा था और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यही वाली जो सीम है ना, यही वो लेकर आए थे। तो यहाँ पर देखिए इतने सारा है, तो इसको इसमें ना मैंने दो आलू मिक्स किया है। अगर बच्चे नहीं खाएंगे तो मैं उनको आलू अलग से दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने छील कर इस तरह से खोल कर मैं रख रही हूँ ताकि अगर कीड़ा वगैरह कुछ हो ना तो वो हमें आसानी से दिख जाए। तो यहाँ पर देखिए सीम को मैंने अच्छे से धो लिया है, उसके बाद उसमें आलू मिक्स किया है। यहाँ पर मैंने टमाटर काटा है और ये मसाला मुझे अभी पीसना है। और इधर जो है मैंने पानी गर्म करने के लिए दिया था, तो वो पानी गर्म हो गया था, तो मैंने इसमें सीम आलू को डाल दिया है और नमक भी मैंने इसमें डाल दिया है, क्योंकि इसको जो है ना मुझे उबाल के पहले पकाना है, उसके बाद जो है इसमें छौंक लगेगा। और अभी देखिए मैंने इसमें ना टमाटर भी डाल दिया है, इसको मैं ढक देती हूँ। और अभी जो मैंने कटोरी में आप सभी को जो मसाले दिखाए हैं ना फ्रेंड्स, वो मसालों को मुझे ना पीसना है। तो मसाले में मैंने ना जैसे कि seemkisabji है ना, तो इसमें जो सरसों के दाने होते हैं ना, उस वो डालने से ना seemkisabji का फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर मैं देखिए इसमें मैंने सरसों, काली मिर्च, जीरा, उसके बाद हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, यही सब कुछ मैंने डाला था। और इसको अभी मैं देती हूँ पीस के, और सिलबट्टे पर ही मैं पीस रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मसाला पीस गया है मेरा। और उसके बाद यहाँ पर मैं सीम जो है पाँच मिनट उबल गया था तो फिर मैंने उसमें मसाला डाल के उसको फिर से चला दिया है और इसको जो है अब मैं ढक देती हूँ। जब तक इसका पानी नहीं सूखेगा ना तब तक ये अभी पकेगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सीम का जो पानी है ना वो सारा सूख चुका था और अभी जो है मुझे इसमें लगाना था छौंक। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं सब्जी को एक थाली में पलट लेती हूँ और उसके बाद जो है कढ़ाई को साफ़ करूँगी, मतलब धोऊँगी पानी से और उसके बाद इसी कढ़ाई में जो है छौंक लगेगा। तो ये वाली सब्ज़ी ना बहुत ज़्यादा आसान है, आ, मतलब बहुत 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 ज़्यादा आसान है और ज़्यादा इसमें कुछ करना भी नहीं पड़ता है, लेकिन हाँ खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी ये लगती है। जितनी सिंपल होती है ना उतनी ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। और अभी जैसे कि विंटर जो मौसम है ना, इस मौसम में ना ये वाला जो सीम है ना ये आपको हर घर में मिल जाएगा। जैसे कि जितने भी जिसके घर में बगीचा है ना, जैसे कि बाड़ी हम लोग बोलते हैं, अगर किसी का है तो उसका मतलब सीम ना हो उसके घर में ना सीम की बेल, तो ऐसा हो ही नहीं सकता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए अभी ना यहाँ पर जो इसमें ना मैंने छौंक लगाऊँगी लहसुन का। तो यहाँ पर देखिए मैंने सरसों का तेल डाला था, फिर मैंने इसमें लहसुन डाल दिया है और थोड़ा सा इसको मैं गोल्डन ब्राउन होने तक इसको ना ऐसे ही फ्राई करूँगी और उसके बाद इसमें जो है सारी सब्जियाँ मैं डाल दूँगी और फिर ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने डाल दिया है और इसको ना मतलब चम्मच की मदद से ही ना मैं इसको थोड़ा सा मसल दूँगी ताकि ये पूरा ना लट-लट सा हो जाए और काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा लगेगा सब्ज़ी। तो बस फ्रेंड्स इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरे वीडियोस और recipes अच्छे लगते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।